हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है, सात सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त के त्रिज्याखंड की चाप की लंबाई ज्ञात करनी है, जिसका केंद्रीय कोण 108 डिग्री का है दोस्तों। यानी कि सात सेंटीमीटर व्यास वाले एक वृत्त की सात सेंटीमीटर इसका दोस्तों क्या है, वृत्त का व्यास है, और त्रिज्याखंड के चाप की लंबाई ज्ञात करनी है। यानी कि ये हमारे पास क्या दिया गया है, एक वृत्त दिया गया है। यहाँ पर एक त्रिज्याखंड है दोस्तों, उसके अंदर का कोण कितने डिग्री का, 108 डिग्री का है। तो हमें इस चाप की लंबाई ज्ञात करनी है। तो चाप की लंबाई हम कैसे ज्ञात करते हैं दोस्तों, चाप की लंबाई का फार्मूला होता है चाप की लंबाई टू पाई आर थीटा बटा तीन सौ साठ। तो हम इसके अंदर हम इसका मान रख देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, चाप की लंबाई आ जाएगी। तो दो गुणा में पाई का मान रखेंगे बाईस बटे सात, आर हमारे पास कितनी है सात बटे दो, क्योंकि व्यास का आधा आर होता है, त्रिज्या होती है, तो सात बटे दो किया हमने, गुणा में थीटा हमारे पास दे रखा है एक सौ आठ बटे में तीन सौ साठ। तो यहाँ पर हम कट करेंगे इसको, सात से सात कट हो जाएगा, दो से दो कट हो जाएगा दोस्तों। अब इसको हम कट करते हैं, नौ से कट करते हैं हम, नौ चौक छत्तीस, चालीस पे जाएगा, नौ से कट करते हैं, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह। तब इसको चार से कट करते हैं दोस्तों, चार तीय बारह, चार ढाई चालीस, ये क्या आ जाएगा हमारे पास, अब वो कहीं नहीं कट रहा, तो इसको सॉल्व करेंगे हम, बारह तीय बाईस तीय छियासठ, यानी कि ऊपर हमारे पास क्या बचा, बाईस गुणा में तीन, नीचे बचा हमारे पास दस, तो ये क्या हो जाएगा छियासठ बटे दस। तो इसका और सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। तो चाप की लंबाई हमारे पास क्या आ गई दोस्तों, सिक्स पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर आ गई। यही क्या हमारा answer, option number A is right. इसी तरह की शॉर्ट ट्रिक वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।